तो फाइनली ढूंडी लिया आपने, हाँ मुझे उम्मीद थी आप ढूंड लोगे, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षच है इतिहास, पार्ट नमबर दो, हर्याना बोर्ड की किताब है हमारा भारत एक नाम से, तो उस पार्ट का ये पार्ट नमबर दो है मनलब उस किताब का पार्ट नमबर दो है, तो आज इस वीडियो में मैं आप ब्याज के परसनुतर कराने वाला हूँ, पार्ट का नाम है आपका वेदिक काल, चलो सुरू करते हैं, मैं हूँ अजे और आप देख रहे हैं CCL क्लास, हाँ एक काम की जानकारी है जो आपी के ल लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक आउट आप कर सकते हो, लिखे हुए भी हैं और वीडियो भी दोनों तरीके से हैं, तो कमेंट में फिर्स्ट कमेंट चेक कर ले ना, उसाथ में डिस्क्रिप्शन जहां से जाना चाहो जा सकते हो, चलो ब शुरू करते हैं questions को, पहला question है, आ रिगवेद में खालिस्तान मंडल और खालिस्तान सुक्त हैं, यानि कि हमसे दो चीजे पूछे हैं यहां पर, पहले हमसे पूछा कितने मंडल हैं और फिर पूछा कितने सुक्त हैं, तो कोमें लगे हुए यह, तो यह कोमें इंडिगेट कर रहे हैं कि पहले वाले का जो है, पहले वाला दूसरे वाला दूसरे वाला तो कितने मंडल है टोटल दस मंडल है और एक हजार अटाइस सूक्त हैं तो यह हमारा उत्तर रहेगा अगला जो परसन है वो है ग्राम से बड़ी संस्था खालिस्तान होती थी गाउं से बड़ी संस्था खालिस्तान होती थी क्या होत इसको बाट गया था तो सो साल की तो इसको बाट दिया 25 यह करना था ऐसे चार हिस्वों में मनुस्या के जीवन को बाटा गया था चलो आगे बढ़ते हैं पांचालों का गंगा यह मुना के ऊत्तर में था वैखालिस्तान इसकी राजधानी थी वह था अगला पर्संद हैं परसन हेमारे पास वहा है उत्तर मिमान्सा को लुन orious कें बर्बार नी को पूस नहीं डी है नमीर और ullenra रेष्ट के लिए रथ दोड़न होता था नि कौन सा यच्या था था यहां दो यच्या सब्दो से समझ आएगा आपको जो आ काल को आरियों की परगती का काल कहा जाता था तो कौन सा काल था वो उत्तरवैदिक काल था उत्तरवैदिक काल में राजा केकर एकतरित करने वाले अधिकारी खालिस्तान कहा जाता था तो उसको क्या कहते थे भागदु कहते थे खालिस्तान नदीर गवेदिक काल की सबसे पवितर नदी थी कौन सी नदी थी पवितर सरसवती अब हमारे पास आच्छकता है है उचित मिलान करें उचित मिलान को करने हैं यहां पर तो इदर की साइड में देखो अंत्रिक्स के देवता गरीहस्तासरम राजसुय यग्या महीशी इरिगवेद यह है अब इदर की साइड देखे तो इंदर प्राचिंतम गरंत जीवी का आरजित करना एवं बच्चों का पालन पोशन राजा के राज़ेविश्चे सम्मदित और मुख ख्यारानी तो यह हैं यहां पर चलो अब मिलाते हैं तो मिलाना बहुत आसान है देखो अंत्रिक्स का देवता यहां पर देवता कितने हैं शिरफ एक ही देवता है बाई जो दिख रहा है हमको इंदर देवता गरी हस्तास्रम गरी हस्तास्रम के अंदर क्या होता था परिवार बचाना मतलब परिवार पालन पोशन करना होता था तो यह है हमारा गरी हस्तास्रम जीविकार जित करना और बच्चों का पालन पोशन करना अब एक आ गया राजसू यह यग्या यह जो है राजा के राज्य बढ़ते हैं अब हमारे पास आ गया तो इसे वाला टका मालना हो गलते है तो वैंदिय काल में जीवन को वा! नियुकर आप चाहें वह संव संस्ताहें राजायों पर अंकुश रह तो बैंद्धर जय को सबाच है नातर आप देखने को मिलती थी सन्यास आसरम में समाज जित के लिए परियास करना होता था तो यह बिल्कुल गलत है यह वानर प्रस्त आसरम में करना होता था सन्यास आसरम में भगवान की शेवा करनी और आपको मुक्ति प्राप्ति के लिए भगवान से प्राप्तना करनी होती थी यह नहीं करन में बाणों के नुकिले अगर भाग कहीं बार विश्चे भी बुझे होते थे बिल्कुल सही बात है ये भी देखो रीगवेदिक काल के अंदर बाणों के आगे वाले भाग पे लोहा जो धातु थी वो चढ़ा दी जाती थी तो लेकिन उत्तरवेदिक काल के दौरान क्या वक चांश का तो उसे होता क्या था अगर वो तीर पहले केसं देखते हैं अहीं गर बंसों लग गोवेद्व का गये तो ये घंदर को निधे कお को था ही जान बचानी तो यहाँ पे ज़्यादा चांस देगी किसी राजा वगयरा पे को मारने के लिए खास तोर पे ऐसी तीरों का इस्तमाल किया जाता था चलो आगे बढ़ते हैं लगू परसन उत्तर हमको करने हैं लगू बंदर छोटे वाले परसन है विश्व का सबसे प्राचीन गरंथ कोन सा है बहुती प्यारा और आसान सा कोस्टन है रिगवेध है सबसे पुराना यह तो याद रख लेना यार नाम इसका एक नाम है सबसे कौन करता था राजा को पूछे का क्या रहा जाएगी तो इनको जोड़ने के लिए बीच में मद्यस्ता का काम करते थे जो पर्जा को नियंतरन करना और जो सारी चीज़े करनते थे तो वह कौन-कौन लोग होते थे खास तोर पर वहोते थे पुरोहित सेनापती ग्रामनी आ रचना ऐसे अकेले बंदे ने नहीं करी थी बहुत सारे रिशी मुनियों ने मिल के इस गरंत की रचना करी थी तो रिग्वेद की रचना ग्रित्समद विश्वामित्तर वामदेव अत्री भार्दवाज वसीष्ट करनव और अंगीरा आदी रिशियों ने सरस्वती और दस कौन सी नदी है देखो यह पुराज़ नदी थी जो कि समय के साथ सूख चुकी है और हमें इसका जादा जानकारी नहीं है लगिने फिर नॉर यहrid बैठके चलो वेद लिखते हैं और वेद लिख दिया बैठके नहीं यह किसी ने थोड़ा सा अपना योगदान दिया किसी ने कभी अपना योगदान दिया पता लगे 200 साल बाद किसी ने अपना योगदान दे दिया उस वेद में तो ऐसे थोड़ा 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 चैप्टर के अंदर पढ़ने को मिलेंगे वह चीजों के बारे में जो राज्य सामराज्य क्या सीन चल रहा था बट में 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 से ये थे हमारे कूरू पांचार काशी कोसर हमें कितने परमुक राज्यों के नाम लिख रहे थे नाम थिर यह लिए था कि आपको दो तिन उनके कारियों का उल्लेख करें एन कि कौन-कौन से अधिकारियों को निउक्त करता था राजा टाकि राजपाठ सही त्रीके से चलता रहे उत्तरवेदी काल में सासन की कुसलता के लिए राजा जो है भागदू जो करिकठा करने वाला अधिकारी था संगरहीता जो खजांची होता था सूत जिसको सार्थी कहते थे दुवारपाल संदेश लाने ले जाने वाला जो वेक्ति होता था संदेश वाहग जिसको कहते थे पालागल पुरोहित और युवराजा से कुछ अधिकारियों की जुकती किया करता था जिससे उनका सासम पर सही तरीके से चलता रहता था अगला जो परसन है वो है आईए विचार करें यह थोड़े से बड़े परसन आ जाते हैं हमारी दो नंबर या तीन नंबर वाले या पांच नंबर वाले भी बरता नहीं है तो द्यान रखना अकर लिखने में अगर आपको लिखने रहा दूसरा आदा नहीं आ यहां पर आपको बदल के लिखने आपको टीक है तो त्पर गल के समाघ की सबसे चोटी हिगाई परिवार होती समाज जिवन का मलब समाज किस हिसाब से बठा हुआ था उस ताइम पे वो हमें बताना है रिगवेद की भाती समाज वर्णों में विभाजित था परन्तु उसका अधार अब भी करम ही था सुद्रों के साथ भेदभाव नहीं होता था छुवाचूत की भावना भी नहीं थी वैसर देव यग्य में लगे आरियों के लिए सुद्रों दवारा भोजन मनाने का प्रावधान था अथर्व वेद में सभी वर्णों की किर्थी के लिए कामना मिलती है उत्तर वेदिक काल म मनुस्य की आयू को सो वरस मानते हुए उसको चार अस्रमों में बाटा गया था जनम से लेकर मिर्ट्यू तक सोड़ा संसकारों को करने का परचलन था और इस काल में सात्विक भोजन होता था तो ये था पूरा समाज मलव खारना पाना वैसे इसा सेम था सोड़ा संसकार करन होते थे चार असरम में बाटा होगा था पहले भी रिखवेदिक काल में और मोर्मों सेम साही यह वो पहले भी किसी के साथ बेदबाब नहीं होता था अब भी नहीं होता है तो ये हुआ है सामाजिक जीवन उस टाइम का तो चाप अब जो है अगला जो परसन है रिगवेदिक काल में पारिवारिक सरंजना किस परकार की थी वणन कीजे पारिवारिक सरंजना होते हैं परिवार किस हिसाब से बने हुए थे कैसे काम करते थे वो हमें बताना है रिगवेदिक समाज का आधार संयूक्त परिवार होता था संयू ले सकता था बाग की सब कर सकता मार कुटाई जितनी करनी है लेकिन ऐसा होता नहीं था वह बहुत ही प्यार से अपने परिवार को चलाता था अगला जो परसन है वो है उत्तरवेदिक काल के आर्थिक जीवन का विसलेशन करें आर्थिक जीवन दे को ये सबत बार बार आते रहेंगे तो कन्फूज नहीं हो ना कि उसमें लिखनी कौन सी बाते हैं अगर आपको मालो चैप्टर याद आ गया है बाई ये ऐसे से सीन था लेकिन उसके बावजूद आप ये नहीं सोच पारे कि मुझे लिखना क्या इसमें तो उसमें कन्फूज नहीं होना तीन-चार वर्ड होते हैं आर्थिक सामाजिक राजनीतिक ये तीन चीज़े तो ध्यान लखो देख राजनीतिक में राजपाट का लिखना है आर्थिक मे में कई आप आर्थिक जीवन पूछे और आप राजनितिक जीवन चेप के आज है वहाँ पर बोले नंबर ही नहीं आए मेरे तो तो ऐसा मत करना ठीक है चलो अभी बढ़ते हैं आर्थिक जीवन का विश्रेशन करना है इस काल में आये का प्रमुख साधन खेती था देखो सारे इतियास में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी सबसे ज्यादा जो आये का साधन रहा था वो खेती ही था खाली पेट कुछ नहीं होना खाना पीना सब को चीए था तो खेती से ही वह परमुख साधन हुआ करते थे लोगों के रितूओं के इनुसार फसलों को बोया ओड़ा और काटा जाता था सिंचाई के लिए वे वर्सा पर ही निर बरते कुवे और नदियों के जलका पर योग भी करते थे देखो उत्तर वय दिक बात है ये द्यान रखना उत्तरवेधिकाल में इसा होता था रिगवेधिकाल में क्या था नदियों के किनारों पर रहते थे आजब से पानी मिलता था और बाद में जो है अब यह लोग भी वैसा साही था थोड़ा सा मोडिफिकेशन आए तक उवे वगारा खुदवाने इनों ने शुरू करे थे इस काल में गाएं का महतब काफी बढ़ गया था और उसे सरधा की दृष्टी से देखा जाता था इस काल में हाथी उंट गोडा सूर कुटा गदा और अन्यकाम आने वाले प शकाईयों के उल्लिए भी मिलत यह कुछ मुद्रा है जैसे हमारा जो मुद्रा है ना वो रूपिया एक रूपय दो रूपया दस रूपय बीस,पचाससो दो सो पानसो ऐसे रूपया है हमारे पास में तो वैसे उस टाइम पर चलते थे निश्क बभलब एक निश्क डो नि बेशक से कोई टैंसल नेने की बात नी है चलो आगे बढ़ते हैं रिगवेदिक काल की राजनीतिक व्यवस्ता का विशलेशन करें एनिके हमको क्या बताना राजनीती कहान रखो सब्दों पे रिगवेदिक काल का पूछ रखा हमसे कि उस समय राजा और राजबाट कैसे चलत था राजनीतिक द्रिश्टी से रिगवेदिक काल की सबसे बड़ी इकाई जन्व विशमों में बटो में बटे हुए थे सबसे चोटी परिवार का मुंही पिता या फिर बड़ा भाई होता था जिसे कुल अब कहा जाता था देखो विशलेशन करना है वो डिपैंड करता है कितने नंबर का था यह मैंने दिखा तीन नंबर के हिसाब से तीन का या पांच का भी आजाई वन तो आपको से मुझतर लिखना है लेकिन पूछ ले मान ले इस तो नहीं करेंगे कुलेश से महाँ बनता है गाव के मुख्य को ग्रमणी कहते थे ग्राम से बड़ी जंस्ता विस होती थी जिसका स्वामी विश्पति कहलाता था कई विशो के समुखों को जन कहा जाता था देश के लिए राश्टर सबद का परियोग किया जाता था जन के अधिपती को राजन कहते थे ये जो है अपने नार्टेक वाट को में भी देखा होगा बुलाते है राजन तुम ये काम अच्छा नहीं कर रहे तो वैसे ही वाले रा राजा अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकता था जो मन करे कई अमसरों पर वे राजा का चुनाओं भी करती थी और राजा को हटा भी देती थी ये उनकी मर्जी थी राजा चुनना है रखना है नहीं रखना है राजा की साहिता के लिए पुरोहित सेनापती ग्रामनी आस्तिक व्यक्याएं कौन कौन सीथ हैं इनके अनुसार संसार क्या है छे व्यक्याएं मैं आपसे बोला भी था जब चैप्टर करा रहा था यह ध्यान रखना एक जाम में यह पूछी जा सकते आपसे तो यह तो अभ्यास वाले इन्हीं में पूछ लिए और आएक चीज बता बागी मैं इंपोर्टेंट को सब्सक्राइबा बना रखिक में आपने रिएंगा आते हैं कभी एक दो साल बाद भी देख लेते हैं तो अगर बाद में देख रहे हो आपको जो है इंपोर्टेंट को सारी चीज आप ठीक है अब इस फ्रेंशन संक्खेदर्सन , योग दर्सन , वैसीक दर्सन , न्याय दर्सन , पूरों पूरँव मिमांसा उत्थर मिमांसा तो यह थी शैस्टिक व्याकिवैं और यह और मानती है क्या मानती है इनके नुसार संसार क्या है माया जाल ये माया जाल मानती है संसार को और कुछ नहीं है मलब धोका एक तरीके से कह सकते हो आओ करके देखे पहला इए परसन है एक इपरसन है नारी की वरतमानी स्थिति और रिग्वेद गाल की स्थिति का तुलनातमकद्दन कीज़िए य dislike आज के समय है जो स्थिति नारी की जो स्थिति है वो कैसी है और पराचिन समय रिगवेदी काल में क्या स्टिती थी वो हमें देखना है रिगवेदी काल में इस्तियों की समाज में इस्तिती अच्छी थी विवहा परीपक ववस्था में ही होते थे यानि कि भचपन में बाल विवहा होते थे basicly उन्हें भी सवतनतरता पुरवक घूमने फिरने पढ़ने लिखने पती को चुनने का अधिकार था पर्दा पर्था का पर्चलन नहीं था और इस्ट्रियों की शिक्षा दिखसेगी समूचित व्यावस्था थी धार्मी कारियां इस्ट्री के बिना पूर्ण नहीं होते थी उनकी उपस्तिती अनिवारिया होती थी की चीजे से मैं बनी है ना चलो यह थे आपके अभ्यास के पस्तन उत्तर आई होब आपको समझ में भी आ गए होंगे और अगर नोट बुक वगरा प्रिपेर करने है ना तो लिख रखे है मैंने वेबसाइट पर वहां से आराम से किया करो यहां पर याशी वीडियो देखो टाइम पास नहीं करना चाहिए फिर आपको तो मैंने लिख के सारो का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में कमेंट में दे रखा है तो वहां से आपके इजी रहेगा आपको आप ही के लिए बताता हूं वह चीज स्टार्टिंग में ताकि जो स्टूडेंट सिर्फ नोट बुक प्रिपेर करने आये हैं तो वह वहां पर जाके आराम से बैटके लिख तेरे फोन में विल्कुल वह पोज पले पोज पले वह वाला जमेला ना करना पड़े तो वह आप यह के लिए बताता हूं पाकि हाँ जिसको समझने होते हैं तो भाई वो तब पूरी वीडियो देखे आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए